पृष्ठ संख्या।
एक। इकाई एक। चित्र और बातचीत। परिवार। शिक्षण संकेत।
बच्चों को पोस्टर देखने के लिए पर्याप्त समय दें।
पोस्टर में दिखाए गए घर परिवार एवं कार्यों के विषय में बातचीत करें।
बातचीत के बिंदु इस प्रकार हो सकते हैं।
एक, इस घर में कौन-कौन है?
दो, वे क्या-क्या काम कर रहे हैं?
तीन, बच्चे रंगोली क्यों बना रहे होंगे?
चार, क्या हथेली पर लट्टू चलाने पर गुदगुदी होती है?
पाँच, आपको इस पोस्टर में सबसे अच्छी बात क्या लगी और क्यों?
यह सुनिश्चित करें कि कक्षा के सभी बच्चों को अपने घर परिवार के विषय में अपनी भाषा में कहने की स्वतंत्रता एवं अवसर मिले। पृष्ठ संख्या दो।
सुने कहानी, Meena Ka Pariwar। मीना के परिवार में सात लोग हैं। उसके दादा, दादी, माता, पिता, चाचा, मीना और उसका छोटा भाई दिवाकर। दिवाकर तीन साल का है। वह बहुत नटखट और चुलबुला है।
मीना को अपने भाई के साथ खेलने में बहुत आनंद आता है। दिवाकर भागकर कमरे के किवाड़ के पीछे छिप जाता है। मीना उसे ढूंढ लेती है तो वह जोर-जोर से हंसता है।
मुख्य शब्द। एक, किवाड़। किवाड़ को दरवाज़ा भी कहा जाता है।
पृष्ठ संख्या तीन। मीना उसे गिनती सिखाती है। दिवाकर कहता है, एक, दो, तीन, चार। तो मीना कहती है, चाचा जी हमसे करते प्यार। तभी चाचा जी आ जाते हैं और दिवाकर को गोद में उठा लेते हैं।
मीना, चाचा जी और दिवाकर बरामदे में जाते हैं।
जहाँ दादी और माँ फल काट रही हैं। मीना के पिता और दादाजी गमलों में पानी दे रहे हैं।
इस चित्र में दिखाया गया है कि मीना दिवाकर के साथ बैठी है और उसे गिनती सिखा रही है। इस चित्र में चाचा जी ने दिवाकर को उठाया हुआ है। इस चित्र में चाचा जी दिवाकर को अपने कंधों पर बिठाकर मीना के साथ बरामदे में आ रहे हैं, जहाँ परिवार के अन्य सभी सदस्य पहले से ही हैं।
पृष्ठ चार।
थोड़ी देर में माँ सबको फल देती हैं। सब लोग मिलजुल कर खुशी से फल खाते हैं और आपस में बातें करते जाते हैं। कितना प्यार भरा है मीना का परिवार।
मालती देवी। शिक्षण संकेत।
बच्चों के साथ उनके परिवार के विषय में बातचीत करें।
परिवार में कौन-कौन हैं और वे घर में क्या-क्या काम करते हैं?
आप घर में कौन-कौन से खेल खेलते हैं?
आप घर के किन कामों को करने में सहायता करते हैं आदि। पृष्ठ संख्या पाँच।
बातचीत के लिए।
एक, इस कहानी में कौन-कौन हैं?
दो, मीना के भाई का नाम क्या है?
तीन, आप अपने घर में कहां-कहां छिप सकते हैं?
चार, एक, दो, तीन, चार, चाचा जी हमको करते प्यार।
चाचा जी की जगह दादा, नाना, नानी और अपने परिवार के अन्य लोगों के लिए इन पंक्तियों को गाइए।
शब्दों का खेल।
एक, इस कहानी में दिवाकर, दादाजी और दादी जी हैं। आँखें बंद करके इन शब्दों को बोलिए। इनकी पहली ध्वनि बताइए।
दो। द से शुरू होने वाले कुछ और शब्द बताइए।
तीन। यहाँ दिए हुए शब्दों को लिखिए।
दादा, दादी।
चार। इस कहानी में दादा और दादी शब्दों को पहचानकर उन पर घेरा लगाइए।
शिक्षण संकेत।
बच्चे दी, दे, दो आदि से शुरू होने वाले या अपनी भाषा के शब्द भी बता सकते हैं।
उन्हें स्वीकार करें और बोर्ड पर लिखें।
फिर बच्चों को अनुमान से पढ़ने के अवसर दें।
शब्दों की ओर संकेत करते हुए आप पूछ सकते हैं, किसने कौन सा शब्द दिया था?
दिवाकर, दादाजी, दरवाज़ा, अदरक, चाँद, दस, गेंद आदि शब्दों की सहायता से द ध्वनि और उसकी आकृति की पहचान करवाएँ।
दो, जो बच्चे देख नहीं पाते हैं, उन्हें अपनी ब्रेल स्लेट की सहायता से ब्रेल में लिखने के लिए प्रोत्साहित करें।
पृष्ठ संख्या छह।
पाँच। यह कहानी मीना के परिवार के बारे में है। यहाँ मीना शब्द लिखने का प्रयास कीजिए।
छह। यहाँ दिए गए शब्दों को पढ़ने और लिखने का प्रयास कीजिए।
नाना, नानी, मामा, मामी, दादा, दादी, दीदी, माँ।
नीचे दिए गए चित्रों के नाम बताइए और पढ़िए। नीम।
नीम एक वृक्ष का नाम है। यह अक्सर हमारे घर के आसपास पाया जाता है। इसका प्रयोग दवाइयाँ बनाने में होता है। नदी। नदी प्राकृतिक रूप से बहने वाला पानी का एक संसाधन है। दाने। दाने अनेक रंगों और आकारों के होते हैं, जैसे गोल, अंडाकार आदि।
शिक्षण संकेत।
पृष्ठ चार पर दिए गए चित्र में मीना के परिवार के सदस्यों की पहचान करवाएँ। नाना, नानी, दादा, दादी, मामी आदि रिश्तों के विषय में पूछें। मीना शब्द के आधार पर म और न की ध्वनि एवं आकृति की पहचान करवाएँ। माला, मकान, नल आदि शब्दों की सहायता भी ली जा सकती है। बच्चों से द, म, न की ध्वनियों वाले शब्द बताने के लिए कहें। बच्चों की मातृभाषा के शब्दों को भी स्वीकार करें।
दो। यदि बच्चे देख नहीं पाते हैं तो उन्हें नीम के पत्ते, फल व पेड़ को छूकर महसूस करने के लिए प्रोत्साहित करें। इसी तरह दाने भी महसूस किए जा सकते हैं और नदी का भी अनुभव किया जा सकता है।
पृष्ठ संख्या सात। खेल गीत। चंदा मामा दूर के।
चंदा मामा दूर के, पुए पकाएँ बूर के, आप खाएँ थाली में, मुन्ने को दें प्याली में, प्याली गई टूट, मुन्ना गया रूठ। लाएँगे नई प्यालियाँ, बजा बजा के तालियाँ, मुन्ने को मनाएँगे, हम दूध मलाई खाएँगे।
साभार एकलव्य। पहेली। दो बच्चे हैं जो एक भूल भुलैया पार करके स्कूल जाने का प्रयास कर रहे हैं। शिक्षण संकेत।
गोलाकार समूह में एक दूसरे की हथेली पर ताली बजाते हुए ये खेल गीत बच्चों के साथ गाइए।